कौन है कांग्रेस के वो संकट मोचक जिसने himachal pradesh में हारी हुई बाजी को पलट दिया? कौन है वो राहुल गांधी के दूत जो इस वक्त कांग्रेस के लिए संजीवनी साबित हुए? कौन है कांग्रेस के वो संकट मोचक जिसने himachal pradesh में हारी हुई बाजी को पलट दिया? कौन है वो राहुल गांधी के दूत जो इस वक्त कांग्रेस के लिए संजीवनी साबित हुए हैं? इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कांग्रेस के उस चेहरे के बारे में जिसका पॉलिटिकल मैनेजमेंट ऐसा है कि मुश्किल से मुश्किल परिस्थितियों में भी वो कांग्रेस को उबार लेता है। हम बात करेंगे डीके शिवकुमार की। जी हां, himachal pradesh में सुक्खू सरकार बच गई है और उसके पीछे जो रणनीति रही है वो डीके शिवकुमार की रही है। अभी आपने देखा कुछ देर पहले कि स्पीकर ने जो बागी विधायक थे, छह बागी विधायक थे, उनको अयोग्य करार दिया। लेकिन कल हमने देखा कि जो पूरा वहां पर घटनाक्रम होता है, जिस तरीके से बैठक होती है, बीजेपी के विधायक निष्कासित होते हैं। दरअसल जो बीजेपी के विधायक निष्कासित होते हैं, इसमें कांग्रेस को समय मिल गया। अब सुक्खू सरकार पर संकट के बादल नहीं है, लेकिन चुनौती होगी कि अभी भी स्थिर सरकार देना, हिमाचल को स्थिर सरकार देना। लेकिन डीके शिवकुमार, उनका इतिहास रहा है कि वो कैसे मुश्किल वक्त में कांग्रेस को उबार लेते हैं, गांधी खानदान के करीबी हैं। और हमने देखा कि जब राज्यसभा में क्रॉस वोटिंग होती है और अभिषेक मनु सिंघवी जो कि राज्यसभा नहीं जा पाते हैं, कांग्रेस के यहाँ पर उम्मीदवार हार जाते हैं, वो इस वजह से होता है क्योंकि क्रॉस वोटिंग करते हैं, यानी कि कांग्रेस के विधायक बीजेपी के उम्मीदवार को वोट करते हैं। उसके बाद सवाल यह था कि अब तो राज्यसभा का उम्मीदवार भी बीजेपी का जीत गया है, ऐसे में क्या सुक्खू सरकार बचेगी, जब बीजेपी कह रही थी कि हम अविश्वास प्रस्ताव लेकर के आएंगे। उसके बाद कमान संभालते हैं डीके शिवकुमार। डीके शिवकुमार पर्यवेक्षक बनाए जाते हैं। उनके साथ साथ हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा को भी पर्यवेक्षक बनाया जाता है और राजीव शुक्ला ये कमान संभालते हैं, ये पर्यवेक्षक के तौर पर जाते हैं। और इनके ऊपर जिम्मेदारी थी कि जो विधायक बागी हो चुके हैं या फिर जो पार्टी से नाराज हैं, सरकार से नाराज हैं, उनको मनाया जाए। हमने देखा कि उनकी रणनीति का हिस्सा रहा जिसमें उन्होंने कार्यकर्ताओं को मंत्र दिया और इसमें जो सुक्खू ने कहा कि वो अगले पांच साल तक सरकार चलाने वाले हैं। ऐसे में वो himachal pradesh में जो कल तक लग रहा था कि सरकार नहीं बचेगी, बीजेपी अविश्वास प्रस्ताव लेने लाने वाली है, अब कम से कम तस्वीर साफ हो गई है कि बहुमत का आंकड़ा भी अब बत्तीस हो गया है, क्योंकि अब बासठ संख्या हो गई है विधानसभा की। अब जरा हम डीके शिवकुमार के इतिहास की बात कर लें। देखिए दो हज़ार सत्रह का वो राज्यसभा का चुनाव गुजरात का सभी को याद होता है, उसमें एक सीट की लड़ाई थी बीजेपी और कांग्रेस के बीच में, मुकाबला कड़ा था। ऐसे में कैसे विधायकों को एकजुट रखना है, विधायकों की घेरेबंदी करनी है, ये भी कमान डीके शिवकुमार को दी गई थी। और उस वक्त अहमद पटेल राज्यसभा चुनाव जीत गए थे, तो इसका श्रेय भी डीके शिवकुमार को जाता है। अब जो ये राज्यसभा चुनाव हुए जिसमें उत्तर प्रदेश के चुनाव हुए, सुर्खियां बटोरी, क्योंकि हमने देखा कि क्रॉस वोटिंग उत्तर प्रदेश में होती है, himachal pradesh में क्रॉस वोटिंग होती है, लेकिन कर्नाटक एकमात्र ऐसा राज्य जहां पर राज्यसभा चुनाव में वोटिंग के समय बीजेपी के विधायक ने कांग्रेस को वोट दिया। जी हां, और इस बात की पुष्टि बीजेपी द्वारा भी की गई। तो उल्टी गंगा कर्नाटक में बहा दी डीके शिवकुमार ने।
और हमने देखा कुछ समय पहले जब विधानसभा चुनाव के नतीजे सामने आए, राजस्थान छत्तीसगढ़ से अच्छी खबर कांग्रेस के लिए नहीं आई, लेकिन फिर नजरें टिकी हुई थी तेलंगाना पर। तो ऐसे में डीके शिवकुमार के कहने पर ही तेलंगाना में, हैदराबाद में कांग्रेस नेताओं की फौज उतार दी गई, कर्नाटक के कांग्रेस नेताओं की फौज उतार दी गई और पूरी घेरेबंदी विधायकों की की गई और तेलंगाना में कांग्रेस सरकार बनाने में कामयाब हुई। तो इस वक्त डीके शिवकुमार कांग्रेस के लिए संकट मोचक हैं और जिस तरीके से himachal pradesh में, क्योंकि लगातार कांग्रेस ये कह रही थी कि ये चुनी हुई सरकार है, हम पांच साल पूरा करेंगे, लेकिन जो दो तीन दिन का घटनाक्रम रहता है, क्रॉस वोटिंग होती है, एकमात्र उम्मीदवार कांग्रेस के वो नहीं जीत पाते हैं अभिषेक मनु सिंघवी जो खुद लॉयर है। उसके बाद हमने देखा कि स्पीकर आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और कहते हैं कि आप किसी पार्टी के सिंबल पर चुनाव लड़ते हैं, फिर आप दूसरी पार्टी के कैंडिडेट को वोट देते हैं तो वो अयोग्य करार देते हैं, यानी कि अब वो विधायक नहीं है। हालांकि अब वो हाईकोर्ट का रुख करेंगे, कोर्ट का क्या निर्णय होता है ये देखना होगा, लेकिन फिलहाल अब आप ये देखिए कि बीजेपी के जो उन्होंने विधायक निष्कासित किए, कल हमने देखा, उसके बाद बजट पास करवाने में सुक्खू कामयाब हो जाते हैं। तो जो पॉलिटिकल मैनेजमेंट था, जो रणनीति थी, जो मंत्र था, वो डी के शिवकुमार का था, उनके साथ साथ भूपेंद्र सिंह हुड्डा का भी था। और ये विश्वास पार्टी डी के शिवकुमार पर हर बार जताती है। एक बार नहीं, कई बार ऐसा हुआ है जब डी के शिवकुमार पार्टी के लिए संकट मोचक के तौर पर यहाँ पर उभरे हैं। और जो himachal pradesh का घटनाक्रम रहा जिसमें विक्रमादित्य जो इस्तीफा देते हैं, पूरा मीडिया से मुखातिब होते हैं, बताते हैं कि कैसे उनके साथ अत्याचार हुआ और उन वो अपने पिता की विरासत को संभालने का काम कर रहे हैं, लेकिन एक इंच जमीन नहीं दी गई उनकी प्रतिमा के लिए। उसके बाद हम देखते हैं कि विक्रमादित्य के तेवर भी नरम पड़ जाते हैं, उनका इस्तीफा नामंजूर होता है और वो कहते हैं कि वो सुक्खू सरकार पर कोई दबाव नहीं बनाएंगे, सब कुछ ठीक है। इसके पीछे भी डी के शिवकुमार है। इसीलिए हम कह रहे हैं कि राहुल गांधी के ये वो दूत बन चुके हैं जो कहीं पर भी मोर्चा संभाल लेते हैं और पार्टी के पक्ष में माहौल करते हैं, सरकारों को भी बचा ले जाते हैं। himachal pradesh जीता जागता उदाहरण है। ज़्यादा समय नहीं हुआ है तेलंगाना चुनावों को, आ, साल के आखिरी में दिसंबर में हमने देखा नतीजे आ, सामने आते हैं पिछले साल, और उस वक्त भी हमने देखा कि डी के शिवकुमार ने ही मोर्चा संभाला हुआ था और वो वहां पर जाते हैं जब जीत का जश्न होता है वो उसमें शामिल होते हैं। ऐसे में अब कांग्रेस पार्टी को भरोसा है तो सिर्फ और सिर्फ डी के शिवकुमार पर।